हेलो साथियों, नमस्कार सभी को। एक बार फिर से आपके आपके यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम आपके Airforce exam 2021 और Navy Exam 2021 के लिए हम आपके इंग्लिश का मॉक टेस्ट नंबर सिक्स करने वाले हैं साथियों, ठीक है। तो सभी लोग एक बार जुड़ जाइए, सभी लोग एक बार जुड़ जाइए। आप, आप शेयर कीजिए सभी के पास, जहाँ भी आप जुड़े हुए हैं एक बार इसको शेयर करके आइए दोस्तों, ठीक है। जल्दी से इसको शेयर करके आइए साथियों, फिर मैं क्लास को शुरुआत करूँगा। अगर आप क्लास में नए आए हैं, इस चैनल पर नए आए हैं तो उसको सब्सक्राइब कीजिएगा और बगल में पड़ी बेल आइकन को भी दबाइएगा ताकि आपको ये इसका क्लास का जो भी नोटिफिकेशन हो आपके पास जाए और आपको क्लास में आने में दिक्कत ना हो। तो चलिए आज की क्लास हम बिना देरी के शुरू करते हैं। यह आपके Airforce X Y और Navy double A S S R exam 2021 के लिए इंग्लिश का मॉक टेस्ट होगा, जिस, जिसमें हम 20 क्वेश्चन कवर करेंगे दोस्तों। हालांकि Airforce में, सॉरी नेवी में एक 25 क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मैं अभी Airforce के हिसाब से चल रहा हूँ, ठीक है। और दोनों का लेवल एक ही रहता है। तो पाँच क्वेश्चन को मैं अभी जब ये दस मॉक टेस्ट कंप्लीट हो जाएगा तो मैं पच्चीस क्वेश्चन कराने लगूंगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन के साथ हम आगे बढ़ेंगे। <clears throat> यह हमारा मॉक टेस्ट सिक्स है, पहले क्वेश्चन के साथ आगे बढ़ेंगे दोस्तों। अगर आपके ये पीडीएफ आपके सामने आता है आपके स्क्रीन पर, तो आप इस पीडीएफ पर यहाँ क्लिक करके, यहाँ पर क्लिक करके आप इसका एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं, इस, इस पीडीएफ का पूरा सॉल्यूशन देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन के साथ हम आगे बढ़ेंगे। ये रहा आपके सामने पहला question, the one which best express the meaning of the given word. आपको बताना है कि एग्रावेट मतलब क्या होता है, इसका सिनोनियम बताना है। Best express the meaning word, इसका सिनोनियम बताना है क्या होता है एग्रावेट मतलब। जल्दी से बताइए दोस्तों, सॉरी। तो बताइए कि एग्रावेट मतलब क्या होता है, बताइए साथियों इसका आंसर क्या होगा एग्रावेट। तो दो-, देखिए दोस्तों, आज ढाई बजे दिन में Airforce ग्रुप वाई रागा का मॉक टेस्ट हुआ है। Airforce ग्रुप वाई रागा का मॉक टेस्ट नंबर थ्री हुआ है दोस्तों। बहुत अच्छा क्वेश्चन कराया गया है उसमें, बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन कराया गया है। तो उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर अभी वो क्लास हुआ है तो इस क्लास के नीचे वो क्लास दिखाई दे रहा होगा, तो आप वहाँ पर जाकर इस क्लास, ये क्लास देखने के बाद वो क्लास जरूर देखिएगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराया, कराया हूँ मैं उसमें, ठीक है। तो बताइए एग्रावेट मतलब क्या होता है। तो देखिए दस साथियों, एग्रावेट मतलब होता है क्या, तो स्थिति खराब कर देना, बहुत बुरी हालत होना, ठीक है। तो उसको वर्सन बोलेंगे दोस्तों, क्या बोलेंगे, वर्सन, <clears throat> ठीक है। अब देखिए इसके आगे बात करते हैं हम, ऑप्शन संख्या ए पर देखते हैं ग्रिगेरियस। तो ग्रिगेरियस मतलब होता है कि मिलनसार आदमी, सोशलेबल आदमी, मिलनसार आदमी, ठीक है। काम मतलब तो आप जानते हैं कि शांति होता है, काम मतलब शांत, ठीक है। और बिगेट मतलब क्या होता है, तो बिगेट मतलब होता है दोस्तों कि जो बिगेट होता है जो टू गिव बर्थ, मतलब जन्म देना, प्रोड्यूस करना, उसको बिगेट बोलेंगे दोस्तों, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे, बिगेट बोलेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। और दूसरा क्वेश्चन है सैल्यूटरी। सैल्यूटरी मतलब क्या होता है? सैल्यूटरी तो बताइए, इसका इसका भी सिनोनिम ही बताना है आपको। सैल्यूटरी का सिनोनिम क्या होता है बताइए साथियों, क्या होता है इसका सिनोनिम। इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको लाइव चैट जो चल रहा है वहाँ आपके पहले कमेंट में भी टेलीग्राम ग्रुप का लिंक पिन किया गया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके भी टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बताइए इसका सही सिनोनिम क्या होगा? सैल्यूटरी, सैल्यूटरी का सही सिनोनिम बताना है आपको क्या होगा दोस्तों। ये एनडीए, ये क्वेश्चन एनडीए 2011 में फर्स्ट मीटिंग का क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। बताइए यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा। सैल्यूटरी, तो सैल्यूटरी का मतलब होता है क्या दोस्तों? तो लाभदायक। क्या होता है? लाभदायक, बेनिफिशियल, ठीक है, लाभदायक, बेनिफिशियल, ठीक है। तो बेनिफिशियल आपको डी में दिखाई दे रहा है, तो ऑप्शन संख्या डी बिल्कुल सही आंसर हो गया। अब बात करते हैं इसके ऑप्शन पर। इंट्रीम, इंट्रीम का मतलब होता है दोस्तों क्या? तो टेम्पररी, प्रोविजनल भी उसको बोलेंगे दोस्तों। टेम्पररी, कम समय के लिए टेम्पररी या फिर प्रोविजनल उसको बोलेंगे, ठीक है। इंट्रीम मतलब। डुबियस मतलब क्या होता है? तो डुबियस मतलब होता है डाउटफुल, संदेहात्मक, मतलब संदेह, जिस पर हम संदेह करते हैं, डाउट, जिस पर डाउट हो, ठीक है। और हैपलेस मतलब क्या होता है? तो अभागा लड़का, अभागा बोलते हैं ना, अभागा, बहुत अभागा लड़का है या फिर बहुत अभागा है। अनफॉर्चुनेट उसको बोलते हैं, फिर अनलकी भी उसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इतना क्वेश्चन आपको इस इससे याद रखना है। <clears throat> चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि choose the word opposite meaning to the to the given word, मतलब इसका एंटोनियम बताना है दोस्तों। स्केलेटिंग, स्केलेटिंग का एंटोनियम क्या होगा? जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। प्लीज़ इसको शेयर करें, क्लास आपको अच्छा लग रहा है, बहुत ज़्यादा मेहनत किया जा रहा है आपके लिए, तो प्लीज़ इसको शेयर करें। आप जहाँ भी जुड़े हुए हैं एक बार इसको शेयर करके आइए, टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, जहाँ भी आप जुड़े हुए हैं, प्लीज़ और प्लीज़ इसको एक बार शेयर करें दोस्तों, ठीक है। तो बताइए एस्केलेटिंग मतलब क्या होता है, एस्केलेटिंग मतलब होता क्या है दोस्तों? चलिए बताइए एस्केलेटिंग मतलब क्या होता है। मैं आप सभी का रिप्लाई बहुत अच्छे तरीके से कर रहा हूँ, मैं सभी का रिप्लाई बहुत अच्छे तरीके से कर रहा हूँ और सभी के कमेंट का रिप्लाई मैं देख रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। बताइए एस्केलेटिंग मतलब क्या होता है। आपको नहीं आता कोई बात नहीं, उल्टा सीधा कुछ भी मैसेज कीजिए, लेकिन कीजिए, इस तरह से आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा दोस्तों। मान लीजिए कि आप गलत नहीं कर दिया लेकिन वो सही हो गया, तो क्या इससे क्या होगा, इससे आपका कॉन्फिडेंस ग्रो होगा, ठीक है। तो एस्केलेटिंग मतलब क्या होता है ये बताइए दोस्तों। तो एस्केलेटिंग मतलब होता है बढ़ना। आप सुने होंगे कि एक्सकेलेट कर देते हैं हम, एक्सेलेटर आप लोग सुने होंगे, ठीक है। तो बढ़ना इसका मीनिंग होता है दोस्तों।
अब इसका एंटोनियम पूछा है, यहाँ पर अपोजिट पूछा है, तो फैलिंग इसका एंटोनियम हो जाएगा दोस्तों, फैलिंग गिरना, ठीक है। अब इंक्रीजिंग मतलब तो इसका सिनोनिम हो जाएगा बढ़ना। स्विंडल, स्विंडल मतलब क्या होता है, तो स्विंडल मतलब होता है मूर्ख बनाना। क्या? मूर्ख बनाना, स्विंडल मतलब मूर्ख बनाना। डोप करना, डी ओ पी ई डोप, ठीक है, <clears throat> सॉरी ड्यूप, डी यू पी ई। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। और आज का चौथा क्वेश्चन है स्टैश। स्टैश मतलब क्या होता है ये बताना है आपको। चलिए बताइए स्टैश मतलब क्या होता है, इसका आंसर बताइए। इसका आपको भी, इसका भी आपको एंटोनियम ही बताना है। स्टैश, स्टैश का एंटोनियम क्या होता है बताइए। स्टैश का एंटोनियम क्या होता है ये बताइए आप लोग दोस्तों। बहुत अच्छा सा क्वेश्चन लाया हूँ मैं आपके सबके लिए, तो क्लास को आप लोग पूरा देखिएगा और हो सके तो इसको इतना शेयर कीजिएगा कि सभी बच्चों के पास पहुँचे और इस क्लास का लाभ सभी लोग लें, ठीक है। तो स्टैश मतलब क्या होता है ये बताना है आपको। स्टैश जल्दी से पहले इसको पंद्रह प्लस लाइव वॉचिंग कीजिए दोस्तों। मैं कितने दिनों से बोल रहा हूँ पंद्रह प्लस लाइव वॉचिंग करने के लिए, ठीक है। तो इसका आज, आज आप लोग टारगेट जरूर पूरा करें, इस टारगेट को आप लोग जरूर अचीव करें दोस्तों। पंद्रह प्लस लाइव वॉचिंग जल्दी से इसको शेयर करके आप जहाँ भी जुड़े हुए हैं, टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप, अपने दोस्तों के पास शेयर करना, बोलिए उनको कि यहाँ पर क्लास एयरफोर्स का क्लास हो रहा है दोस्तों, ठीक है। एयरफोर्स रागा का क्लास होता है एक बजे और इंग्लिश का क्लास होता है आपका आठ बजे। इंग्लिश का क्लास आपका आठ बजे होता है, तो उस क्लास में आप लोग आना मत भूलिएगा दोस्तों। और हालांकि आज तो क्लास आपका अढ़ाई बजे हुआ है कुछ कारण की वजह से, तो कल से आपका क्लास एक बजे ही होगा आपका रागा का मॉक टेस्ट, ठीक है। तो बताना है आपको स्टैश मतलब क्या होता है, और ये क्लास आपका रोज़ आठ बजे ऐसे ही रोज़ चलता रहेगा। स्टैश मतलब होता है दोस्तों छिपाना, हाइड करना, कवर्ट करना, C O V E R T, covert करना, हाइड करना, ठीक है। तो उसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, ओपन करना, ओपन इसका एंटोनिम हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं इसको ऑप्शन पर। तो सीक्रेट मतलब क्या होता है, तो सीक्रेट मतलब होता है गुप्त। क्या होता है, गुप्त होता है। क्लैंडेस्टाइन भी इसको बोलते हैं, C L A D E S T I N E, clandestine भी इसको कहा जाता है दोस्तों। डिस्ट्रॉट, डिस्ट्रॉट मतलब होता है वरीड, चिंतित, चिंता करना, वरीड करना, W O double R I E D, worried करना, ठीक है। अब वरीड तो अभी यहाँ पर भी लिखा है, इसका एंटोनियम, इसका सिनोनिम हो जाएगा ये, और इसका ये सिनोनिम हो जाएगा, ठीक है। डिस्ट्रॉट मतलब, सॉरी ओपन मतलब क्या होगा, खुला, और इसका एंटोनियम ये हो जाएगा स्टैश, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन में बढ़ेंगे हम कि बताना है आपको कि choose the alternative which the best express the meaning of the idiom. यहाँ पर आपको एक ईडियम दिया है, इसका आपको मीनिंग बताना है, क्या होगा इसका मीनिंग दोस्तों।
चलिए, throw up my cards, throw up my cards, इसका मतलब क्या होता है ये बताना है आपको दोस्तों। जितने भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो क्लास को आप लोग पूरा देखिएगा। बताइए थ्रो अप माई कार्ड्स मतलब क्या होता है। तो देखिए थ्रो अप माई कार्ड्स मतलब होता है कि give up my plan. Give up my plan मतलब निराश हो जाना, निराश हो जाना, गिव अप कर देना, निराश हो जाना, गिव अप कर देना, ठीक है। तो उसको थ्रो अप माई कार्ड उसको बोलेंगे दोस्तों, ठीक है। तो इतना इस इडियम को आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा छठा क्वेश्चन है, ये भी आपको इडियम ही बताना है। डॉग इन अ मैंगर, क्या? डॉग इन अ मैंगर, इसका मतलब क्या होगा ये बताना है आपको दोस्तों। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, डॉग इन अ मैंगर। चलिए बताइए इसका सही आंसर साथियों क्या होगा। प्लीज़ इसको शेयर करें, अगर आपको ये क्लास सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको शेयर करके आइए आप जहाँ भी जुड़े हुए हैं। और अभी तक आप चैनल पर नए आए हैं तो भाई नए आए हैं तो आपका स्वागत है, और इसको सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है। नए आदमी का बहुत बहुत स्वागत है, इसको सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आप यहीं पर आपको एयरफोर्स से रिलेटेड, नेवी से रिलेटेड क्लासेस होती रहती हैं हमेशा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आपको बताना है कि डॉग इन अ मैंगर मतलब क्या होता है। तो चलिए बताइए, डॉग इन अ मैंगर, जल्दी से इसका सही आंसर बताइए दोस्तों क्या होता है। तो देखिए क्या वो सेल्फिश होगा, क्या वार्म होगा, क्या कोल्ड होगा, या फिर नन ऑफ दीज होगा। तो देखिए डॉग इन अ मैंगर मतलब होता है, एक मिनट ये क्वेश्चन पता नहीं कहाँ, हाँ ये रहा। डॉग इन अ मैंगर मतलब होता है दोस्तों क्या, तो स्वार्थी, सेल्फिश उसको बोलेंगे, ठीक है। डॉग इन अ मैंगर मतलब स्वार्थी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा सातवां क्वेश्चन है कि choose the word which can substitute for the given word. ये आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है कि choose the word which can substitute for the given word. A song sung at the death of person, यहाँ पर इस नहीं होगा, ठीक है। A song sung at the death of person मतलब किसी आदमी के मर जाने पर जो सॉन्ग गाया जाता है उसको क्या बोलेंगे हम, बताइए। क्या उसको ऑड बोलेंगे, क्या उसको लिटर्जी बोलेंगे, क्या उसको एलजी बोलेंगे, या फिर उसको सोनेट बोलेंगे। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, बताइए जल्दी। इसका नीचे जो लाइट चल रहा है इसका आंसर वहीं पे बताना है आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पर एट नहीं होगा, यहाँ पर सेट नहीं, यहाँ पर सिर्फ एट होगा। तो बताइए इसका सही आंसर साथियों क्या होगा। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइए। A song sung at the death of person, किसी के, किसी आदमी के मर जाने पर शोक गीत को क्या इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों अगर क्लास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए, बोले कि यहाँ पर क्लासेस शुरू हो चुका है एयरफोर्स का, और ये आज का छठा मॉक टेस्ट हम लोग कर रहे हैं दोस्तों एयरफोर्स नेवी 2021 एग्जाम के लिए। इंग्लिश का मॉक टेस्ट है। इसको बोलेंगे क्या बोलेंगे हम, तो इसको बोलेंगे एलजी। क्या बोलेंगे इसको, एलजी इसको बोलेंगे दोस्तों, मतलब शोक गीत, एलजी को शोक गीत बोलेंगे, ठीक है। <clears throat> अब बात करते हैं इसके ऑप्शन पर, तो ऑड ऑप्शन लिखा है, ऑड। ऑड मतलब क्या होता है, तो किसी खास लक्ष्य पर लिखी गई कविता या किसी खास लक्ष्य पर गाई गई गीत, उसको ऑड बोलेंगे हम, ठीक है।
अब देखिए लिटर्जी, तो लिटर्जी मतलब क्या होता है? तो प्रार्थना करना। आप सुने होंगे, आप जाएंगे चर्च में तो यहाँ पर लोग प्रार्थना करते हैं, तो स्पेशली ये चर्च के लिए बनाया गया है लिटर्जी, ठीक है। सोनेट, सोनेट मतलब क्या होता है? तो सोनेट मतलब होता है गीत, ठीक है। तो इतना इस क्वेश्चन से आपको याद रखना है। इसका आंसर क्या होगा? एलेजी इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए हम आठवें क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो इसको, इस वीडियो को लाइक कीजिए साथियों, लाइक कीजिए और लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब भी कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब कीजिएगा तभी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा इस वीडियो का, ठीक है। चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। एन एरर और मिसप्रिंट इन प्रिंटिंग और राइटिंग, मतलब एक ऐसी लिखते समय हम देखते हैं कि बहुत कहीं कहीं गलत हो जाती है या फिर प्रिंटिंग करते समय उसमें गलत हो जाती है, तो उस मिसप्रिंट को क्या बोलेंगे हम? क्या उसको जैगन बोलेंगे, क्या उसको एग्जाम बोलेंगे, उसको एरेटम बोलेंगे या फिर उसको एजेंडा बोलेंगे? बताइए इसका आंसर क्या होगा दोस्तों। आठवें नंबर का आपके सामने जो क्वेश्चन है उसका आंसर आपको बताना है। नीचे जो लाइव चैट चल रहा है वहाँ पर इसका आंसर बताना है। कोई भी आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आता है तो आप हमें इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन कमेंट कर सकते हैं कि सर मुझको ये क्वेश्चन समझ, समझ में नहीं आया है, मैं उसको कल इसी क्लास में उसको डिस्कस करूंगा, ठीक है। और इस पीडीएफ में आपको आज सभी क्वेश्चन का आपको आंसर की भी दिया गया है, ठीक है, आंसर की भी दिया गया है दोस्तों। इस क्वेश्चन का, इस सभी क्वेश्चन का आंसर की दिया गया है, लेकिन एक्सप्लेनेशन आपको वीडियो देखकर ही मिलेगा, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। एन एरर और मिसप्रिंट इन प्रिंटिंग और राइटिंग, उसको बोलेंगे क्या? तो उसको बोलेंगे इरेटम। क्या बोलेंगे उसको? एरेटम उसको बोलेंगे दोस्तों, ठीक है। एरेटम मतलब क्या है? तो अशुद्धि, ठीक है। अब जागन, जागन मतलब क्या होता है? तो जागन मतलब होता है वर्ग पहेली। वर्ग पहेली आप खेले होंगे, ऐसे स्क्वायर बना रहता है, उसमें ऐसे ऐसे डिब्बा टाइप का रहता है और ऐसे ऐसे, वो उसको वर्ग पहेली बोलते हैं दोस्तों। एग्जाम, एग्जाम मतलब क्या होता है? तो एग्जाम मतलब होता है सिद्धांत, प्रिंसिपल, ठीक है। और एजेंडा तो आप लोग पता ही है, एजेंडा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा नौवां क्वेश्चन है कि find the correctly spelled word vacuum. Vacuum का सही मीनिंग बताना है दोस्तों। ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना कि मैं इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं बोल पाऊंगा, बस समझ लीजिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हर एक बार एग्जाम में पूछा जाता है, आपके Airforce Navy Exam में हर एक बार कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। वैक्यूम बताइए इसमें इसका सही स्पेल्ड क्या होगा, करेक्टली स्पेल्ड यहाँ आपको चूज करना है, बताइए जल्दी से बताइए। जो नीचे लाइव चैट चल रहा है वहाँ पे बताइए दोस्तों। देखिए साथियों कितना अच्छा मॉक टेस्ट हो रहा है, तो प्लीज़ पंद्रह प्लस लाइव वॉचिंग आप लोग ले जाइए, कैसे भी करके पंद्रह प्लस लाइव वॉचिंग ले जाइए। और अभी तक आपने कल का, आज का क्लास जो रागा का मॉक टेस्ट हुआ है उसको नहीं किया है तो भाई आप गलती कर रहे हैं, अपने जीवन के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो रागा का मॉक टेस्ट अभी ढाई बजे कंप्लीट हुआ है दोस्तों, लगभग एक आवर का क्लास है वो, तो उसको जाकर भले ही दो गुना करके देखिए, लेकिन उसको देखिएगा ज़रूर, इतना उसमें अच्छे से आपको कंसेप्ट के साथ इंग्लिश कंसेप्ट के साथ मैथ बताया गया है, रीजनिंग बताया गया है, जीके को बताया गया है, बहुत ही ज़्यादा कंसेप्ट के साथ बताया गया है। तो प्लीज़ प्लीज़ गुजारिश है आपसे, उसको जाकर जरूर देखिएगा दोस्तों। मैं आप ही के लिए बोल रहा हूँ, मैं खुद के लिए नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो उसको जाकर जरूर देखिएगा। और कल भी इसी तरह आपका इंग्लिश का मॉक टेस्ट चलेगा आठ, रात के आठ बजे और रागा का मॉक टेस्ट चलेगा दोपहर एक बजे, ठीक है। तो बताइए वैक्यूम का सही मीनिंग, मीनिंग क्या होगा? तो देखिए वैक्यूम में डबल यू आता है और सिंगल सी आता है, तो डबल यू और सिंगल सी ढूंढिए कहाँ है इसमें। तो देखिए डबल यू और सिंगल सी इसमें आपको बी और सी में दिखाई दे रहा है, ठीक है। वैक्यूम डबल सी और डबल यू नहीं रहेगा, ये तो गलत हो गया दोस्तों, और डबल सी भी नहीं रहेगा, इसमें क्या रहेगा तो V A C double U M vacuum ये होगा। इसमें डबल यू और सिंगल सी रहेगा दोस्तों। न जाने कितनी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो ये बी और सी इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है, कोई बात नहीं, लेकिन बी और सी इसका सही आंसर हो जाएगा साथियों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा दसवां क्वेश्चन है, find the correctly spelled word antecedent. Antecedent मतलब क्या होता है ये बताइए। इसका आपको करेक्टली स्पेल्ड वर्ड चूज करना है, एंटीसीडेंट। चलिए बताइए इसका मीनिंग, इसका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड इसमें क्या होगा। चलिए बताइए दोस्तों। साथियों अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें चैनल सब्सक्राइब, ठीक है। और एक महत्वपूर्ण सूचना, कल इसी समय पर आपका आठ बजे रागा का मॉक, इंग्लिश का मॉक टेस्ट हम सेवन को कवर कर रहे होंगे इसी समय पर रात को आठ बजे ही। और कल रागा का मॉक टेस्ट चार को कवर कर रहे होंगे सुबह, दोपहर एक बजे, ठीक है। तो उस, उस क्लास में आप लोग आना मत भूलिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास चल रहा है साथियों आजकल। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड बताना है आपको। एंटीसीडेंट को कैसे लिखते हैं हम, तो देखिए एंटीसीडेंट को कैसे लिखते हैं हम, तो एंटीसीडेंट को हमेशा लिखेंगे किससे, हम शुरुआत किससे करेंगे, तो शुरुआत करेंगे ए से, उसको शुरुआत करेंगे ए से, नॉट आई और नॉट ई से। तो सी ऑप्शन और डी ऑप्शन तो गलत हो गया। अब देखिए उसमें एंटीसीडेंट में हमेशा ई आएगा, कहीं भी उसमें ए नहीं आएगा। तो देखिए A N T E C E, A N T E C E इसमें भी है, यहाँ पर डेंट लिखा है, यहाँ पर डेंट लिखा है, तो हमेशा मैंने बोला भी कि उसमें ए नहीं आएगा दोस्तों, उसमें ई आएगा। तो antecedent A N A N T E C E D E N T, antecedent ये होता है। नॉट इसमें ए कभी भी नहीं आएगा दोस्तों, ए कभी भी नहीं आएगा, हमेशा इसमें ई आएगा दोस्तों, ठीक है। तो इस, इस, इस स्पेलिंग को आप लोग याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में ग्रुप में दे दिया जाएगा। ग्रुप का लिंक मैंने पहले कमेंट में, आ, पहले कमेंट जो है उसमें पिन कर दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ग्रुप का लिंक है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर बताइए क्या होगा। The minister has been dash to the victims. बताइए यहाँ पर आपको फिलिंग द ब्लैंक्स आ गया अब, तो ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। The minister has been dash to the victims.
बताइए साथियों क्या होगा यहाँ पर इसका आंसर। <clears throat> बताइए दोस्तों, क्या सेल्फिश होगा, क्या लिबरल होगा, क्या जेनरस होगा या फिर रिच होगा? बताइए क्या होगा यहाँ पर आंसर दोस्तों। चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइए। The minister has been dash to the victims, बताइए यहाँ पर क्या होगा, जल्दी से इसका आंसर बताइए दोस्तों क्या होगा। तो देखिए the minister has been liberal, generous, rich या फिर सेल्फिश, इसमें से क्या होगा? तो देखिए मिनिस्टर जो था वो विक्टिम्स, पीड़ितों के प्रति जेनरस था, मतलब जेनरस मतलब उदार था, दान देने में उदार था। इसका मतलब लिबरल मतलब भी उदार होता है दोस्तों, लिबरल मतलब भी उदार ही होता है और इसका मतलब भी उदार ही होता है। लेकिन हम जेनरस को क्यों प्रीफर करेंगे? क्योंकि यह दान देने में उदार होता है, दान देने में उदार, ठीक है, दान देने में उदार, ठीक है, मतलब जेनरस पर्सन। और लिबरल मतलब क्या होता है? तो अपने विचारों में उदार, अपने मतलब खूब बढ़िया से बात करेंगे हम, अपने विचारों को हम दिखाएंगे कि हमारे विचार बहुत बढ़िया है, उसको लिबरल बोलेंगे दोस्तों। लिबरल पर्सन भी होता है और लिबरल जेनरस पर्सन भी होता है दोस्तों। तो दोनों में ये अंतर होता है, तो ये अंतर आप लोग याद रखिएगा। तो जेनरस यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। She told me she dash a headache, बताइए, ये देखिए हेडेक ऐसे लिखा जाता है, ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है स्पेलिंग एरर में। H E A H E A D A C H E, headache ऐसे लिखा जाता है दोस्तों, ठीक है। बताइए इसका सही आंसर इसमें क्या होगा? She told me dash, she told me she dash a headache, बताइए यहाँ पर सही आंसर क्या होगा दोस्तों। इसमें हैड लगेगा, इज हैविंग होगा, विल हैव होगा या फिर नो इम्प्रूवमेंट होगा इस सेंटेंस में। चलिए दोस्तों क्लास आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको शेयर करें, जहाँ भी आप जुड़े हुए हैं एक बार इसको शेयर करके आइए। और अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब और घंटे का बेल आइकन भी दबा लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपको जब भी क्लास का क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन जाए, ठीक है। तो बताइए she told me she dash a headache, तो देखिए आप अगर क्वेश्चन को ध्यान से देखें देखें तो सेंटेंस जो है वो पास्ट में है, तो आने वाला आ, उसका भाग भी पास्ट में ही होगा। आने देखिए यहाँ पर शी टोल्ड मी, टोल्ड क्या है तो पास्ट में है दोस्तों ये, तो ये भी जो भी यहाँ पर आएगा वो भी पास्ट में ही होगा, ये भी पास्ट में ही होगा। तो पास्ट में कौन है? न तो ये है, न तो ये है और न ही ये होगा। पास्ट में हैड है दोस्तों, तो हैड बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आप लोग समझ चुके होंगे। ऐसे ही बिल्कुल क्वेश्चन आपके Airforce एग्जाम में पूछा जाता है। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि ये तो आसान क्वेश्चन है, हलवा क्वेश्चन है। बच्चों ये हलवा क्वेश्चन नहीं है, ये आप पढ़े हैं इसलिए आपको हलवा लग रहा है, जो नहीं पढ़े हैं उनको तो भारी लगेगा ही। और ऐसे ही क्वेश्चन आपके Airforce एग्जाम में पूछा जाता है, तो यकीन मानिए, मेरा मेरा यकीन मानिए यही क्वेश्चन आप, आपके Airforce एग्जाम में बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है या फिर Navy Exam में, ठीक है।
नेवी का थोड़ा सा लेवल, थोड़ा सा देखिए Airforce का लेवल ये है तो नेवी का लेवल थोड़ा सा अप रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो मैं सारे क्वेश्चन को पूरा मिक्सिंग करके चल रहा हूँ, कुछ हार्ड ले, ले रहा हूँ, कुछ आसान ले रहा हूँ। चलिए यहाँ पर बताइए, the scissors which are on the table belongs to Radha. यहाँ पर किस पार्ट में एरर होगा दोस्तों? यहाँ पर ए, वो पार्ट दिया गया है और बताइए यहाँ पर इस सेंटेंस में कौन से पार्ट में एरर है, बताइए। The scissors which are belong which are on the table belongs to Radha, बताइए यहाँ पर क्या होगा आंसर इसका। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, बताइए दोस्तों इसका सही आंसर बताना है आपको। नीचे जो लाइव चैट चल रहा है यहाँ पर आपको नीचे कमेंट में इसे बताना है दोस्तों। कोई भी आपको प्रॉब्लम हो प्रश्न में, आज के प्रश्न में, अभी के प्रश्न में, या फिर जो रागा का प्रश्न हुआ उसमें, तो आप हमें उसी क्लास के नीचे नीचे आप हमें उसी क्लास के नीचे कमेंट कर सकते हैं कि सर मुझे ये प्रश्न समझ नहीं आया है, मैं वो सबसे पहले कल जब ये क्लास चलेगा तो मैं उसी क्वेश्चन को पहले उठाऊंगा और आपको समझाऊंगा दोस्तों, अच्छे से समझाऊंगा। ना आए समझ मैं फिर बताऊंगा, ठीक है। तो बताइए इसका आंसर इसमें क्या होगा? The scissors which are on the table belongs to Radha, बताइए इसमें इस, इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए कुछ ऐसे नाउन ऐसे, कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो हमेशा पेयर में रहते हैं दोस्तों। पेयर में कैसे मैं बताऊंगा। देखिए कुछ नाउन ऐसे होते हैं वो हमेशा दिखते तो हैं, मतलब वो हमेशा ना, इतना समझ लीजिए कि वो हमेशा प्लुरल की तरह यूज होते हैं बस, और उसमें आने वाला वर्ड भी प्लुरल ही होता है। तो सीजर्स, सीजर्स क्या है? सीजर्स मतलब क्या होता है? तो कैंची होता है दोस्तों। कैंची को आप देखेंगे कि ऐसे रहता है, ऐसे, ठीक है, ऐसे कैंची रहता है। तो ये क्या है, एक ये वाला हो गया पार्ट और एक ये वाला पार्ट हो गया, तो ये दो जोड़ा हो गया। तो इसको हम ऐसे ही, इसलिए इसको हम आ, दो पार्ट, इसको हम, हम इसको प्लुरल समझते हैं दोस्तों, ठीक है, इसको हम इसीलिए इसको प्लुरल समझते हैं। तो ऐसा कौन कौन सा नाउन है तो लिखिएगा, वो नाउन है सीजर्स, पैंट्स, ट्राउजर्स, ये सभी ऐसे नाउन हैं जो हमेशा पेयर में रहते हैं दोस्तों, और इनके साथ आने वाला वर्ब भी प्लुरल ही होता है। ये प्लुरल होंगे और उनके साथ आने वाला वर्ब भी प्लुरल ही होता है। तो देखिए यहाँ पर आपको ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पर वर्ब आपको प्लुरल दिखाई दे रहा है, सीजर्स के साथ वर्ब आपको प्लुरल दिखाई दे रहा है, वहाँ पर यहाँ पर आर दिखाई दे रहा है। लेकिन फिर भी इसमें एक गलती है दोस्तों, तो वो गलती यह है कि यहाँ पर बिलोंग्स नहीं होगा। अगर बिलोंग्स में एस लगा देते हैं तो वह सिंगुलर हो जाता है दोस्तों। क्या होता है? सिंगुलर हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बिलोंग्स में एस हटा देंगे, केवल बिलोंग टू राधा करेंगे तो वो प्लुरल होगा दोस्तों। तो बिलोंग में से हम एस को हटा देंगे तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। बिलोंग्स टू राधा में गलती है दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है तो लाइक ठोकिए भाई, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चलो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा चौदहवां क्वेश्चन है कि give the plural of watch. बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको वॉच का, घड़ी का प्लुरल बताना है दोस्तों, क्या होगा। <clears throat> बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों। चलिए बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। Give the plural of watch. तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, वॉचेस। मतलब वॉच के साथ सिर्फ एस लगा देंगे हम तो प्लुरल हो जाएगा, मतलब ए इसका सही आंसर हो जाएगा, नॉट ई एस। बहुत सारे बच्चे ये लगा रहे होंगे, नहीं ये नहीं होगा। एक मिनट एक मिनट, मैं ही थोड़ा उल्टा बता दिया। ऑप्शन सी सही होगा दोस्तों, ई एस लगेगा, ठीक है। <coughs> सॉरी, माफ़ कीजिएगा। तो इसके लिए भी मैं माफ़ी मांगता हूँ आपसे कि मैंने आपको गलत बताया। गलत क्या बताया, मैं फिर थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। वॉचेस नहीं होगा, वॉचेज ये होगा दोस्तों, W A T C H E S, watches ये होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आप लोग याद रखिएगा, वॉच का प्लुरल वॉचेस। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है कि the queen was highly vain dash her beauty. Vain के साथ ऐसा कौन सा प्रीपोजिशन लगेगा दोस्तों, बताइए। वेन के साथ कौन सा फिक्स प्रीपोजिशन लगता है? वेन, वेन का साथ कौन सा फिक्स प्रीपोजिशन लगेगा ये बताना है आपको। मैं बहुत जल्द आपके लिए मैराथन क्लास लेकर आ रहा हूँ प्रीपोजिशन का दोस्तों। आपके Airforce एग्जाम में और Navy Exam में, एनडीए एग्जाम में प्रीपोजिशन बहुत अधिक मात्रा में पूछा जा रहा है दोस्तों। सारे जो प्रश्न आ रहे हैं वो फिक्स प्रीपोजिशन के ही क्वेश्चन आ रहे हैं। तो मैं बहुत जल्द Airforce, Navy और एनडीए एग्जाम के लिए मैराथन का सोच रहा हूँ दोस्तों, मैराथन का। तो क्या आप लोग उसमें साथ देंगे? तो साथ देंगे तो ज़रूर उसमें मैं वो क्लास लूँगा दोस्तों। करीब दो से तीन घंटे का क्लास होगा वो, और लगभग डेढ़ सौ उसमें हम, डेढ़ सौ से दो सौ उसमें हम आ, फिक्स प्रिपरेशन को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन थोड़ा आपका एग्जाम थोड़ा नज़दीक आ जाए तब तो आप लोग बताइएगा कि वो क्या वो मैं क्लास लूँ, आप लोग आइएगा ना उसमें, ठीक है, क्योंकि आपका कोऑपरेशन बहुत ज़रूरी है उसमें। चलिए इसका आंसर बताइए क्या होगा। वेन के साथ कौन सा प्रीपोजिशन लगेगा, वेन के साथ कौन सा प्रीपोजिशन लगेगा ये बताना है आपको दोस्तों। तो देखिए वेन के साथ लगता है क्या, वेन के साथ प्रीपोजिशन लगता है दोस्तों, कौन सा प्रीपोजिशन बताइए आप लोग जल्दी से जल्दी से बताइए। नीचे जो लाइव चैट चल रहा है वहाँ पर बताइए वेन के साथ कौन सा प्रीपोजिशन लगता है। तो देखिए वेन के साथ लगता है वेन ऑफ, वेन के साथ ऑफ प्रीपोजिशन को हम उपयोग करते हैं। इसका मतलब क्या होता है, वेन ऑफ का मतलब होता है घमंड, घमंड होना, प्राउड होना, घमंड करना, प्राउड करना, वेन ऑफ, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन का आप लोग याद रखिएगा। ये एनडीए का क्वेश्चन है दोस्तों, वेन ऑफ एनडीए का क्वेश्चन है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का हमारा सोलहवां क्वेश्चन है। तो देखिए साथियों, तो आज हमारा सारा ग्रामर और वोकेबुलरी के क्लास, वोकेबुलरी सब चीज़ खत्म हो गया। अब आपके सामने पैसेज है, read the passage carefully and choose the best answer to each question but out of the four alternatives. देखिए आपको यहाँ पर एक पैसेज दिया गया है, आसान पैसेज है, काफ़ी आसान पैसेज है। इसको आप लोग पाँच मिनट में पढ़ लीजिएगा और इसको कीजिएगा अपने से, ठीक है। मैं पैसेज को नहीं कराता हूँ क्योंकि पैसेज कराऊँ तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। तो इसके लिए आपको खुद से करना होगा, क्योंकि आप अगर खुद से करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, ठीक है। और मैं लास्ट में इसका देखिए यहाँ पे सारे क्वेश्चन है, लास्ट में आपको इसका आ, इसका सोल्यूशन देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है। मास्क पहने और सुरक्षित रहे दोस्तों, ठीक है। और देखिए इसका आंसर की मैंने दिया है लास्ट में, यहाँ पर इसका आंसर की है mock test six by Vishal Sharma, Aarti classes answer key, ठीक है। तो इसका आंसर की आपको सारे इसमें मिल जाएंगे साथियों, ठीक है। यहाँ पर आपको सारे आंसर की मिल जाएंगे, तो आप लोग पहले उसको कीजिएगा अपने से और फिर आंसर को आंसर की को मिलाइएगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ से आपका पैसेज का आंसर की दिया गया है। तो चलिए आज का क्लास आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए साथियों। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों पर, अपने कलीग में, जहां भी आप जुड़े हुए हैं, इसको एक बार शेयर शेयर जरूर कीजिएगा जाते जाते समय दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, गुनगुनाते रहिए। Aarti classes always with you. जय हिंद, जय भारत कमांडोज।